हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे water supply and waste water engineering के सोलहवें चैप्टर के बारे में, जो है भवन जल निकासी तथा नलकारी, ठीक है? building drainage and plumbing क्या होता है, ठीक? <clears throat> तो ये जर्नल चीज़ें दी गई हैं। भवन से हम जल को कैसे निकालते हैं और प्लम्बिंग का काम बिल्डिंग में कैसे करते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें दी गई जर्नल, इसको आप रीड कर लीजिए, ठीक? ये जल निकासी क्या होती है उसके बारे में बताया गया, ट्रैप क्या होता है उसके बारे में बताया गया, पाइप तथा नलकारी क्या होती है उसके बारे में बताया गया, स्वच्छता फिटिंग क्या होते हैं, इन चार चीज़ों को इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। इन्हीं चार चीज़ इस चैप्टर में डिस्कस की जाएंगी, ठीक। तो सबसे पहले हम कुछ शब्दावलियाँ हैं हमारे, उन शब्दावलियों को समझ लेते हैं। इनको समझने के बाद ही हम सारी चीज़ों को इसमें समझ पाएंगे, ठीक है। तो ट्रैप या पास क्या होता है, जल सील क्या होता है, मल नल क्या होता है, गंदा जल या जल नल क्या होता है, वात नाल क्या होता है, ये सारे पॉइंट्स हैं, इनको आप अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स हैं, इनको वीडियो रोक करके अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक। बिल्कुल थ्योरेटिकल चीज़ है, ये पूरा चैप्टर ही आपका थ्योरेटिकल है, ठीक है। तो सबसे पहला भवन भवन जल निकासी हम कैसे करेंगे, ठीक है, बिल्डिंग से पानी को कैसे निकालेंगे उसे उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। थ्योरेटिकल चीज़ें पढ़ लीजिए, ठीक। ये भवन जल निकासी का एक चित्र भी दिखाया गया है, ठीक है, इसको अच्छे से देख लीजिए। भवन जल निकासी के उद्देश्य कौन कौन से होते हैं उनके बारे में बताया गया है, ठीक है, पढ़ लीजिए। भवन जल निकासी के सिद्धांत कौन कौन से हैं, कौन कौन से सिद्धांत हैं अपने घरों से जल को निकालने की, ठीक है, पढ़ लीजिए इसको अच्छे से, ठीक। जल निकासी की व्यवस्था क्या है, ठीक है, क्या व्यवस्था है जल को निकालने की, ये सारी चीज़ें हैं, बिल्कुल थ्योरेटिकल चीज़ें हैं, ठीक है। वीडियो रोक करके इनको अच्छे से आप रीड कर लीजिए। तो इस प्रकार आपका भवन जल निकासी हो गया। अब दूसरा जो टॉपिक था उसके बारे में जानते हैं, पास जिसे ट्रैप कहते हैं, ठीक है। तो ये सैनिटरी या ट्रैप के बारे में बताया गया है, ठीक है। ये हमारा दूसरा पॉइंट है, इसके बारे में हम समझते हैं, ठीक है। जो हमारे घरों में सैनिटरी स्वच्छता के लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट लगाए जाते हैं उनको हम सैनिटरी कहते हैं, ठीक है। अच्छे सैनिटरी के क्या क्या गुण होते हैं उनके बारे में बताया गया है, ठीक है। जल सील के टूटने के कारण तथा इनका पुनर्स्थापन कैसे किया जाता है उसके बारे में बताया गया, पढ़ लीजिए। वीडियो रोक करके इसको अच्छे से आप रीड कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि ट्रैप के प्रकार, ट्रैप कितने प्रकार के होते हैं। ट्रैप तीन तरीके से होते हैं, पहला आकृति के अनुसार, दूसरा उपयोग के अनुसार, तीसरा मटेरियल के अनुसार। तो आकृति के अनुसार आप देख लीजिए ये ट्रैप है छः प्रकार के, ठीक है। ये आकृति के अनुसार जितने भी ट्रैप है ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक।
और उपयोग के आधार भी इंपॉर्टेंट है, मटेरियल के आधार पर भी इंपॉर्टेंट है। ये आपके एग्जाम में 2022 में पूछा जाएगा, इसको अच्छे से रीड कीजिए, ठीक। इसका चित्र भी दिखाया गया है और थ्योरी वाली चीज़ें ये नीचे लिखी गई हैं, ठीक। इसमें पढ़ लीजिए अच्छे से। उसके बाद हम बात करते हैं कि उपयोग के अनुसार ट्रैप के प्रकार, पांच प्रकार के उपयोग के आधार पर होती है, ठीक है। इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ये आपकी ड्राइंग में भी इम्पोर्टेंट है। गुली ट्रैप और फ्लोर ट्रैप ये आपकी ड्राइंग में है, ठीक है। इसको अच्छे से रीड कीजिए और इसका चित्र भी इसमें दिखाया गया है। वीडियो रोक करके इसको अच्छे से रीड कीजिए, ठीक है। ये सारे ट्रैप के बारे में बताया गया है। स्वच्छता फिटिंग है हमारी, ठीक। निरीक्षण मोखा क्या होता है उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। वीडियो रोक करके अच्छे से इसको रीड कर लीजिए। पाइप तथा नलकारी क्या होती है, पाइप एंड प्लम्बिंग क्या होता है उसके बारे में बताया गया है, ठीक। तीसरा पॉइंट अब आ गया हमारा, स्वच्छता फिटिंग खत्म हो गया। अब तीसरा पॉइंट है पाइप और नलकारी। प्लम्बिंग कैसे करते हैं हम अपने घरों में, उसके बारे में, पाइप कैसे डालते हैं उसके बारे में है, ठीक। तो पांच हैं, पहला मलक जल पाइप, दूसरा गंदा जल पाइप, तीसरा वात पाइप, चौथा साइफन रोधी पाइप, पांचवा वर्षा जल पाइप। इन पांचों पाइप का हम वर्णन करेंगे इसमें, ठीक। वीडियो रोक करके आप इनको एक एक करके सारी पाइपों को समझ लीजिए, ठीक। विभिन्न कार्यों के लिए उपयुक्त पाइप कौन सी सही रहती है उसके बारे में बताया गया है, इसको वीडियो रोक करके अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। पाइप में जोड़ कौन कौन से होते हैं, नलकारी क्या होता है, प्लम्बिंग जिसे हम कहते हैं, प्लम्बिंग के सिस्टम क्या है, नलकारी के, नलकारी को हम प्लम्बिंग कहते हैं, ठीक है। प्लम्बिंग के सिस्टम क्या है, इसके चार सिस्टम होते हैं। पहला है एकल स्टैंड प्रणाली, दूसरा एकल पाइप प्रणाली, और तीसरा द्विकल पाइप प्रणाली, और चौथा आंशिक संवाती एकल पाइप प्रणाली, ठीक है। ये प्लम्बिंग के सिस्टम है, इनको वीडियो रोक करके अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक है। बिल्कुल थ्योरेटिकल चीज़ें हैं। और अगर इसमें आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आ, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, उसका वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक। अब प्लम्बिंग के दोनों एकल पाइप प्रणाली और द्विकल पाइप प्रणाली में तुलना किया गया है, इंपॉर्टेंट है आप, ठीक है, आपके एग्जाम की दृष्टि से अच्छे से इसको रीड कीजिए। स्वच्छता पाइपलाइनों का परीक्षण कैसे किया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। चार तरीके हैं जिससे हम स्वच्छता पाइपलाइनों का परीक्षण करते हैं, ठीक। उसके बाद चौथा पॉइंट आ गया अब हमारा स्वच्छता फिटिंग, सैनिटरी फिटिंग्स, ठीक। स्वच्छता फिटिंग कैसे किया जाता है, जो स्वच्छता के औजार हैं उनका फिटिंग कैसे किया जाता है। तो स्वच्छता अनवा युक्तियाँ या सैनिटरी फिटिंग, इसके बारे में बताया गया, पढ़ लीजिए, ठीक है, थ्योरेटिकल चीज़ें हैं। प्रयोग की दृष्टि से सैनिटरी फिटिंग को निम्न दो वर्गों में बांटा गया, पहला मलमूत्र फिटिंग, दूसरा धावन फिटिंग, ठीक। तो ये दो देख लीजिए, मलमूत्र फिटिंग, धावन फिटिंग। तो मलमूत्र को भी तीन भागों में बांटा गया, धावन को भी चार भाग, भागों में बांटा गया। तो इन्हीं के बारे में एक एक करके डिस्कस करेंगे हम, ठीक।
देखिए गाइस, इस वीडियो को बनाने का मेरा उद्देश्य आपको कंटेंट प्रोवाइड करना है, ठीक है। वीडियो रोक करके आप एक एक करके इनको अच्छे से रीड कीजिए, ठीक है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको, जिन बच्चों के पास बुक्स नहीं हैं उनको मैं कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ। और इस वीडियो का बनाने का उद्देश्य ये है कि आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताया जाए इसमें, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट है उसको मैं आपको इसमें बता दूंगा, ठीक है। तो आप ये सब पढ़ लीजिए केवल नॉलेज के लिए। अगर जो चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना ज़्यादा रहेगी, उसको मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। ठीक, ये सब पढ़ने वाली चीज़ें हैं, इनको वीडियो रोक करके आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। ये स्नान टब के बारे में बताया गया, सिंक या जलकुंडी के बारे में बताया गया है, पढ़ लीजिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। पेयजल धार या फव्वारा, जल बौछारक, प्रसाधन कक्ष में स्वच्छता फिटिंग की स्थिति क्या होती है, ये कभी कभी क्वेश्चन आपके ड्राइंग में, एक बार ड्राइंग में क्वेश्चन आया था, ठीक है। स्वच्छता फिटिंग के मानक संख्या, नलकारी सेप्ट या नलकारी वाहिनी। देखिए गाइस, काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये, थियोरेटिकल चीज़ें हैं, ठीक है। स्वच्छता फिटिंग व मलक जल नाली की देखभाल कैसे करेंगे आप, इसको पढ़ लीजिए। छतों से वर्षा जल निकासी कैसे करेंगे, इंपॉर्टेंट है ये, अच्छे से पढ़िए, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसी चैप्टर, इसी के साथ, ठीक, हमारा ये सोलहवां चैप्टर ख़त्म हो गया, ठीक। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में सत्रहवें चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो है सीवेज अभिलक्षण तथा निपटान, sewage characteristic and its disposal. जो हमारा सीवेज जल होता है उसका, उसकी पहचान कैसे करेंगे कि कौन सा सीवेज है और उसको निपटान कैसे करेंगे, उसको मिट्टी में कैसे मिलाएंगे, उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक। तो अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है। और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।